HUF का जो गठन है या फिर उसकी जो रचना है वो कैसे की जा सकती है, और अगर इसके तहत अलग से आईटी रिटर्न अगर किसी को फाइल करना हो तो उसके क्या प्रोसीजर हैं, क्या कार्रवाई ज़रूरी है इसके ज़रिए?
पूजा, जो आपने बताया कि HUF का गठन, अब ये समझना जरूरी है कि हिंदू लॉ के तहत HUF is an entity जो नेचुरली क्रिएट होती है।
हम्म।
माना कोई भी व्यक्ति है, पुरुष व्यक्ति, जब उसकी शादी होती है वो तब तक तो सिंगल होता है, शादी होने पर उसका फैमिली बनता है, वो युगल बन जाता है, उसी दिन वो HUF का तो गठन हो जाता है। अब हमारे कई दर्शक ऐसे होंगे कि जिनकी इनकम टैक्स पर्पस से HUF की कोई फाइल नहीं है, पर उनकी जब शादी हुई थी तो HUF तो बन गया था। तो आज जब हम कहते हैं कि भी आपको HUF बनाना है, इसका मतलब ये हुआ कि टैक्स पर्पस से या कानूनी तौर से एक एंटिटी एस्टैब्लिश करने के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको एक एंटिटी HUF को क्रिएट करना है। बाकी HUF is already created on the day you got married. अच्छा, हमें यह भी ख्याल रखना है कि HUF होने के लिए कोई संतान प्राप्ति भी आवश्यक नहीं है। पहले तो यह माना जाता था कि अगर आपका बेटा होता है तभी आपका HUF बनता है, ये गलत ख्याल है। केवल हस्बैंड और वाइफ हो उसका HUF हो सकता है, उनकी बेटियां हो तो भी हो सकता है, क्योंकि अब तो बेटियां भी HUF के कोपार्सनर्स के तौर से उनको रिकॉग्नाइज किया जाता है। तो जैसे ही वो फैमिली बढ़ता जाता है, पर HUF तो उनका बना है। अब आपने जो सवाल किया कि HUF को इनकम टैक्स पर्पस से हम कैसे उसको एस्टैब्लिश करें और कैसे क्रिएट करें, तो इसके लिए सबसे आसान तरीका, एक तो मान लीजिए कोई बड़ा मेरे फादर का पार्टी HUF है, उसका पार्टीशन होता है और मुझे जो मिलता है तो वो मेरे HUF की प्रॉपर्टी बन जाती है, पर हर बार तो पार्टीशन होता नहीं है। इसलिए ये जो आपका HUF है उसकी आपको कैपिटल क्रिएट करनी है। तो जो कैपिटल क्रिएट करनी है उसके लिए आपको कोई अमाउंट चाहिए। तो सबसे आसान तरीका है आप अपने कोई भी रिश्तेदार या दोस्त से एक छोटी रकम गिफ्ट के तौर से लीजिए।
जब आप गिफ्ट लेते हैं, एक गिफ्ट का उनसे एक डिक्लेरेशन ले लीजिए। आप खुद अपने HUF का एक डिक्लेरेशन करिए जिसमें आप कहेंगे कि भाई मेरे HUF में मेरी ये शादी हुई थी, उस दिन मेरा गठन हुआ, इसमें मेरी और मेरी पत्नी का समावेश हो रहा है, इसमें मेरे ये संतान है वो भी इसमें शामिल है, और इसके आधार से आप ये डिक्लेरेशन को बैंक अकाउंट के पर्पज से आप बैंक अकाउंट खोलने के लिए केवाईसी के नॉर्म्स में इसको दे के आप HUF का अकाउंट खोल सकते हैं। पैन की एप्लीकेशन करके HUF का बैंक अकाउंट के लिए पैन भी जरूरी है। पैन के एप्लीकेशन के लिए ये डिक्लेरेशन आपको काम में आएगा। तो एक बार ये HUF का गठन हो गया, बैंक अकाउंट बन गया, थोड़ी छोटी सी बख्शीश भी ले ली, फिर उसमें आगे हम बात करेंगे कैसे आप कैपिटल का, मान लो एक छोटा सा बिजनेस शुरू करते हैं तो HUF की वो इनकम हो जाएगी, HUF का इन्वेस्टमेंट करेंगे तो वो HUF की अलग इनकम होगी, डिविडेंड इनकम होगी, कैपिटल गेन्स होंगे। तो HUF की कैपिटल का फॉर्मेशन करना, मूड़ी का निर्माण करना, ये सबसे अहम बात है। इसको ध्यान में रखते हुए हम आगे बढ़ेंगे।